दोस्तों स्वागत है आप सभी को हमारे YouTube channel Sunil digital world में। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे सहारा रिफंड पोर्टल के रिगार्डिंग। तो दोस्तों अगर आपका भी पैसा सहारा इंडिया में फंसा हुआ था और इससे पहले आपने ऑनलाइन आवेदन किए हैं इसके लिए, तो आप लोगों का जो है पैसा डलाना शुरू हो चुका है। यहाँ पर आप प्रूफ के तौर पर इस स्क्रीनशॉट को देख सकते हैं। इसमें जो है दस हजार रुपये की राशि जो है इनके अकाउंट में क्रेडिट किया गया है और ये जो राशि है चार अगस्त के डेट में ये क्रेडिट हुआ है। तो इसी तरह से आपका भी पैसा आना शुरू हो चुका है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं अमित शाह जी ने ट्वीट करके जानकारी दिया है कि सहारा की चार सहकारी समितियों में निवेश करने वाले लाखों लोगों की उम्मीदों को पूरा करते हुए sahara refund portal के माध्यम से उनके रुपए लौटाए जा रहे हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्होंने लिखा है, यह मोदी जी के नेतृत्व में सहकारिता मंत्रालय की सक्रियता का परिणाम है कि लोगों को उनकी मेहनत की वह कमाई वापस मिल रही है जिसकी उम्मीद वे वर्षों पहले छोड़ चुके थे। इसके लिए मैं पूरी प्रक्रिया में शामिल सभी स्टेक होल्डर्स का आभार व्यक्त करता हूं। तो यहां पर तो आप क्लियर हो गए होंगे क्योंकि अमित शाह जी ने भी अपने ट्विटर हैंडल के माध्यम से ट्वीट करके जानकारी दे चुके हैं। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एएनआई का जो ट्विटर हैंडल है इस पर भी ट्वीट के माध्यम से अमित शाह जी का वीडियो साझा किया गया है, जिस वीडियो में इन्होंने सहारा में फंसा हुआ पैसा रिफंड करते हुए नजर आ रहे हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, Union Home and Cooperative Minister Amit Shah transfer the claim amount to the depositor of cooperative society of the Sahara group through the Sahara refund portal in Delhi. तो यहाँ पर आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि अमित शाह जी ने sahara refund portal के माध्यम से सहारा में फंसा हुआ पैसा रिफंड कर रहे हैं। और वैसे यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट के माध्यम से भी देख पा रहे होंगे, जितने भी लोगों का सहारा में रुपया फंसा हुआ था उन सभी लोगों का पैसा रिफंड होना शुरू हो गया है। इस स्क्रीनशॉट में आप साफ तौर पर देख सकते हैं इनका जो है दस हजार रुपये की राशि जो है चार अगस्त को इनके अकाउंट में ट्रांसफर किया गया है, जो कि sahara refund portal के माध्यम से किया गया है। तो अगर आप लोगों का भी सहारा में पैसा फंसा हुआ है तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ा गुड न्यूज है। आप लोगों का जो है पैसा आना शुरू हो चुका है। तो आप जो मैसेज देखे हैं उसमें दस हजार रुपया ही भेजा गया है। तो आप लोगों के मन में एक कंफ्यूजन होगा कि अगर आप सहारा में पचास हजार एक लाख रुपया जमा किए थे फिर भी आपको क्या दस हजार रुपया ही दिया जाएगा? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप जितना पैसा जमा किए थे उतना आपको मिलेगा। ये जो फर्स्ट किस्त है ये दस हज़ार का भेजा जा रहा है। फिर इसके लिए जब राशि जारी किया जाएगा उस समय आपको सेकेंड किस्त में आपको फिर से दस हज़ार रुपये की राशि भेजा जाएगा और इसी तरह से आप सभी लोगों का पैसा रिफंड किया जाएगा। तो अगर आपका भी पैसा अभी तक रिफंड नहीं हुआ है तो आपको इंतजार करना है, बहुत ही जल्द आप लोगों का भी पैसा रिफंड किया जाएगा। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि जो व्यक्ति ऑनलाइन आवेदन किए हैं उनका पैंतालीस दिनों के भीतर इसका जो है पैसा रिफंड किया जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों ने देख ही लिया कि सहारा इंडिया का जो है पैसा रिफंड होना शुरू हो चुका है। तो आज के हम इस वीडियो में sahara refund portal के रिगार्डिंग संपूर्ण जानकारी बताए हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार का अपडेट हो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।